हेलो बच्चों, आज हम मरुस्थलीय आवास के अनुकूलन के बारे में जानेंगे। हम कई आवासों के बारे में जान चुके हैं और कैसे कई जीव जीवित रहने के लिए इन कठिनाइयों को पार करते हैं। कुछ आवासों में स्थितियाँ बहुत कठिन होती हैं, जैसे पोलर रीजन, डेजर्ट आदि में। हम पोलर रीजन के बारे में पढ़ चुके हैं। चलिए अब हम मरुस्थल यानी कि डेजर्ट के बारे में और जानकारी हासिल करते हैं। यहाँ पानी की बहुत कमी होती है और तापमान भी बहुत अधिक होता है और बहुत कम या नहीं के बराबर पौधे होते हैं। सबसे पहले मरुस्थल में रहने के लिए प्राणियों और पौधों को बहुत कम पानी में जीवित रहना आना चाहिए और उन्हें पानी संरक्षित करने की भी आवश्यकता होती है। आप जानते हैं kangaroo चूहे भोजन से मिलने वाले पानी पर ही जीवित रह सकते हैं। इनका पसंदीदा भोजन बीज है जो कि हवा से आर्द्रता ग्रहण कर लेते हैं। कई kangaroo चूहे अपना पूरा जीवन बगैर पानी पिए ही व्यतीत कर लेते हैं। इन्हें पसीना तक नहीं आता। पानी का संग्रहण करने के लिए इनके शरीर में गाढ़ा मूत्र बनता है। यहाँ तक कि सांप जैसे रेप्टाइल्स पानी बचाने के लिए शरीर के व्यर्थ पदार्थ अर्धठोस यूरिक एसिड के रूप में बाहर निकालते हैं। शाकाहारी ऊंट भी भोजन से ही पानी ग्रहण करता है। इसके होंठ मोटे होते हैं, जिससे ये कांटेदार झाड़ियों को जिनमें पानी संग्रहित होता है बिना ज्यादा दर्द के आसानी से चबा सकते हैं। ऊंट एक बार में 40 लीटर से भी ज्यादा पानी पी सकते हैं, जिससे ये कई कई दिनों या हफ्तों तक भी बगैर पानी के रह सकते हैं। ये अपने हम्प यानी कि ये अपने पीठ या हम्प में वसा जमा रखते हैं और ये एक फूड रिजर्व की तरह कार्य करता है। इसलिए ये कई कई दिनों तक भी, कभी-कभी हफ्तों तक भी बगैर खाए पिए आसानी से रह सकते हैं।
अब दूसरी परेशानी है उच्च तापमान, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी। 105 डिग्री फ़ारेनहाइट जो कि हमारे शरीर के लिए तेज़ बुखार के बराबर होता है, ऊंट के लिए बहुत सामान्य होता है। रेगिस्तानी प्राणी जैसे ऊंट, सांप, kangaroo rat आदि इस उच्च तापमान को भी सहन कर सकते हैं। kangaroo rat, फेनेक फॉक्स, सांप और कई अन्य जीव दिन के समय चुभती गर्मी से बचने के लिए जमीन के अंदर बिल या गुफा बना के रहते हैं। फेनेक फॉक्स के लंबे कान गर्मी दूर भगाने में उसकी मदद करते हैं। और आप सोचिए कि पौधे क्या करते होंगे? पौधे भी मरुस्थलीय आवास में अनुकूलन के लिए पानी को संरक्षित या जमा रखते हैं। और आप बताइए ये कार्य वे कैसे कर सकते होंगे? कैक्टस की पत्तियां वाष्पीकरण के दौरान पानी के ह्रास से बचाने के लिए कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं। इसलिए कैक्टस का हरा तना भोजन बनाने के लिए कार्य करता है। कैक्टस का तना बहुत स्थूल होता है और लंबे समय तक पानी को संग्रहित रख सकता है। इनकी जड़ें पानी की खोज में दूर-दूर तक पहुंच जाती हैं और थोड़े से भी पानी को तुरंत अपनी ओर खींच लेती हैं। अफ्रीका का सहारा डेजर्ट दुनिया के सबसे गर्म रेगिस्तान है। तो अब आप समझ गए होंगे बच्चों कि रेगिस्तान के पौधे और प्राणी उच्च तापमान में कैसे अनुकूलन करते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही बच्चों, बाय बाय।